हेलो गाइज, वेलकम तो लर्ण मेंतेमेटिक्स तो SACCGL 2019 का ओफिशियल नोटिविकेशन आउट हो चुका है और फॉर्म फिलप जाहे जो अभी से स्टार्ट हो चुका है और इसका जो लास्ट डेट है वह है 25.11.2019 मतलब next month November to 25 तक इसका लास्ट डेट है और online fee payment का जो लास्ट डेट है वह है 27.11.2019 online और offline दोनों मोट का payment option है इसर पर available है और टायर 1 का जो एक्जाम है वह मार्ज 2 से लेके 11 मार्ज तक चलेगा और टायर 2 और टायर 3 का एक्जाम जो है वह 22 June से 25 June के बीच में होगा टायर 1 और टायर 2 का जो एक्जाम होता है वह computer भीच होता है और टायर 3 का जो एक्जाम होता है वह pen paper भीच होता है ठीक है और SSCGL में group B और group C level का post होता है टोटल यहाँ पे 38 types का post है ठीक है और इस एक्जाम में apply करने के लिए आपको 100 rupees का fees लगता है और syllabus जो है इस एक्जाम का वह टायर 1 और टायर 2 के लिए different होता है तो टायर 1 में क्या है दीखें टायर 1 में general aptitude, general intelligence, general awareness का quantitative aptitude, English comprehension यह पुरा computer-based exam में 200 marks का सब 50-50 marks का ठीक है उसके पाद टायर 2 का exam जो है उसमें 4 paper रहेंगे उसमें paper 1 quantitative ability, paper 2 English language, paper 3 statistics and paper full general studies ठीक है यह पर हर paper 200 marks का होता है ठीक है और हर paper के लिए आपको 2 घंडे का time मिलेगा ठीक है और टायर 3 का जो exam में वो pen paper based होता है वो descriptive paper English और Hindi दोनों language में होता है SSC का paper आपको दोनों language में आप दे सकता है form fill up के time में आपको choose करना पड़ता है कि आप हिंदी में या English में form fill up 25 11 है मतलब next month November 25 तक आप apply कर सकते तो मैं आपको यही suggest करूंगा कि आप late मत कीजे अभी इस exam का form fill up कर लीजे ताकि बाद में कोई problem ना हो और अपना पूरा focus जो आप अपने preparation में लगा दीजे तो all the best आपके preparation के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करना वेलकोल भी मत बूलिएगा इसी तरह में आपके लिए हर exam का notification और preparation tips लेकर आता रहूंगा